हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का sigma Gurukul के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। तो आज हम इस वीडियो में जो लेक्चर कवर करने वाले हैं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है और हर एग्जाम में लगभग इससे क्वेश्चंस आने के चांसेस होते हैं, ठीक है। तो ये टॉपिक है आपका, ये है ATMOSPHERE AND ITS STRUCTURE, कि वायुमंडल और इसकी संरचना। तो जहाँ तक बात की जाए वायुमंडल की, तो वायुमंडल का एक बहुत बड़ा रोल है हमारी लाइफ में। अगर हम इसके रोल की बात करें अपनी लाइफ में, तो यहाँ तक कि जो हम खाना वगैरह पकाते हैं उसमें भी वायुमंडल का बहुत बड़ा रोल होता है। हम यहाँ पे सर्वाइव कर पा रहे हैं अर्थ के ऊपर, इसमें भी वायुमंडल का बहुत बड़ा रोल है। क्योंकि देखो हमारे बॉडी में जो ब्लड फ्लो कर रहा है, ये ब्लड एक बाहर की तरफ एक प्रेशर लगा रहा है और ये जो ATMOSPHERE है उस पर एक काउंटर प्रेशर क्रिएट करता है, जिसकी वजह से ना, जिसकी वजह से इंटरनल ब्लीडिंग नहीं होती, ठीक है। या फिर आप यूँ कह लो कि ब्लड जो है सो हमारी नसों को फाड़ के बाहर नहीं आ जाता, क्योंकि एक काउंटर प्रेशर मिल रहा है उसे ATMOSPHERE की वजह से। जैसे कि आप लोग देखते होंगे जब स्पेस में जो जाते हैं लोग वक्त, तो आपने देखो स्पेशल टाइप के कपड़े पहने होते हैं उन्होंने, उनके कपड़ों में क्या होता है कि वायु होती है ना, एट वो ताकि एक ना काउंटर प्रेशर क्रिएट कर सके उनके ब्लड फ्लो के प्रेशर पर, ठीक है। तो ये भी बहुत बड़ा रोल है। और हम ATMOSPHERE हमारे अर्थ के भी टेम्परेचर को कंट्रोल करने का काम करता है, तो हमारे पृथ्वी के तापमान को नियंत्रित करने में भी इसकी बहुत बड़ी भूमिका है ATMOSPHERE की, ठीक है ना। और वहीं फिर इस चैप्टर में एक तो आपका स्ट्रक्चर ऑफ ATMOSPHERE भी रहेगा, वायुमंडल की संरचना भी रहेगी। जैसे कि आप देख सकते हो ये ट्रोपोस्फेयर, ठीक है, स्ट्रेटोस्फेयर, मेसोस्फेयर, थर्मोस्फेयर, एक्सोस्फेयर, ये हमने अपने ATMOSPHERE को डिफरेंट लेयर्स में डिवाइड किया हुआ है, ये स्ट्रक्चर कहलाते हैं इसके, ठीक है। आ, इनका हमारी जनरल लाइफ में रोल क्या है, ये जो आप <clears throat> स्ट्रक्चर देख रहे हो, इनका हमारे जनरल लाइफ में रोल क्या है, या ये यहाँ पे मेन रहेगा कि हमारे <clears throat> life में क्या भूमिका निभाते हैं ये, ठीक है। तो चलो फिर इसे शुरू करते हैं। पहले ATMOSPHERE से रिलेटेड कुछ बेसिक पॉइंट्स को देख लेते हैं, ठीक है। अगर ATMOSPHERE की बात करें, वायुमंडल की, तो हमारे वायुमंडल में मेजर गैस कौन से हैं? अगर मेजर गैस की बात करें, प्रमुख गैस कि हमारे वायुमंडल का निर्माण मुख्यतः किन गैसों से होता है, तो इसमें मेनली तो नाइट्रोजन है। नाइट्रोजन की मात्रा सबसे ज़्यादा है, है ना, मोस्ट अबंडेंट गैस है नाइट्रोजन, सबसे ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। नाइट्रोजन की अगर आप परसेंटेज की बात करोगे तो हमारे ATMOSPHERE में 78% नाइट्रोजन प्रेजेंट है, ठीक है ना। इसके बाद जो सेकंड इंपॉर्टेंट गैस यहाँ पे ऑक्सीजन, और जो सबसे ज़्यादा पाया जाता है, ठीक है, ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन जो है ये लगभग 21%, देखो 21% से थोड़ा कम ही है, ठीक है ना, ये लगभग 21% लिखा हुआ है लेकिन उससे थोड़ा कम है। ओके, बात की जाए आर्गन की, तो आर्गन जो है 1% होता है, 1% से ये भी थोड़ा कम ही है, ये हमने लगभग लिखा है 1%, ठीक है। और फिर बात की जाए कार्बन डाइऑक्साइड की, तो कार्बन डाइऑक्साइड 0.03% है, ठीक है ना, zero point zero three four percent कह सकते हो आप, ये कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा हो जाती है थ्री फोर परसेंट। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड हो जाता है हमारे ATMOSPHERE के अंदर। इसके बाद ATMOSPHERE में कुछ और भी गैसेस है, लाइक जैसे जिनॉन। तो जिनॉन से क्वेश्चन आता है कि जिनॉन को स्ट्रेंजर गैस कहते हैं, अनजाना गैस कहा जाता है। ये एक प्रश्न पूछ दिया जाता है, कई बार मैंने देखा है एग्जाम्स में, अक्सर ये आता है कि अनजाना गैस किसे कहते हैं, स्ट्रेंज गैस, स्ट्रेंजर गैस किसे कहते हैं, जिनॉन को, ठीक है। तो <clears throat> ये हमारे मेजर गैस हो गए। अब जहाँ तक नाइट्रोजन की बात है, देखो नाइट्रोजन एक ठंडी गैस होती है, ठीक है। नाइट्रोजन एक ठंडी गैस है और ये हमारे वायुमंडल को ठंडा रखती है। उसके साथ ही नाइट्रोजन कुछ जो लेग्यूमिनस प्लांट्स होते हैं, देखो लेग्यूमिनस प्लांट्स किन्हें कहा जाता है, जो दाल वाले पौधे होते हैं, लेग्यूमिनस प्लांट्स, ठीक है ना। तो उनके लिए एक तरह से फर्टिलाइजर, यानी कि ये नाइट्रोजन जो है, कुछ बैक्टीरिया पाए जाते हैं सॉइल में, लाइक जैसे एजेटोबैक्टर हो गया या फिर इन्हीं की जड़ों में राइजोबियम वगैरह, तो इस नाइट्रोजन को वो फिक्स करने का काम करते हैं सॉइल में। तो नाइट्रोजन साइकिलिंग भी होती है, ठीक है ना। ATMOSPHERE से प्लांट्स में आया, प्लांट्स को अब उसी को कंज्यूम करेगा, एनिमल तो प्रोटीन के रूप में वो एनिमल्स में जाएगा, है ना। तो नाइट्रोजन का साइकिलिंग भी चलता रहता है इस तरह से। जहाँ तक आप बात करोगे ऑक्सीजन की, तो ऑक्सीजन का यूज़ किसके लिए होता है? एक तो ये ज्वलन के लिए आवश्यक है, किसी भी चीज़ के जलने के लिए ऑक्सीजन चाहिए होता है। और दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि हम अपने ब्रीथिंग में, रेस्पिरेशन में ऑक्सीजन का ही उपयोग करते हैं, ठीक है। बात की जाए आर्गन की, तो आर्गन का उपयोग बल्ब में किया जाता है। आर्गन एक इनर्ट गैस है, ठीक है, अक्रियाशील गैस है, किसी के साथ रिएक्ट नहीं करती है, अक्रियाशील गैस, और इसका उपयोग बल्ब वगैरह में किया जाता है। वहीं आप कार्बन डाइऑक्साइड की बात करोगे तो प्लांट्स इसको फोटोसिंथेसिस के लिए यूज़ करते हैं, प्रकाश संश्लेषण के लिए, ठीक है ना। वनस्पतियों के द्वारा प्रकाश संश्लेषण में कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग किया जाता है, ओके। <clears throat> इसके बाद देखो, अब ना कुछ हमारे ATMOSPHERE में प्रेजेंट कुछ उस तरह के गैस जानते हैं जो हमारे लिए हार्मफुल भी होते हैं, ठीक है, जो कि हमारी ही गलत एक्टिविटी से, हमारे ही फॉसिल फ्यूल्स वगैरह के जलाने से जो क्रिएट हुए हैं। तो एक तो वो गैस जो ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जरा उनको जानते हैं। अब ये ग्लोबल वार्मिंग क्या है, जैसे कि वैश्विक ताप कहते हैं कि अभी आप देख रहे हो कि वर्ल्ड लेवल पे जो टेम्परेचर जो है वो AVERAGE से, मतलब AVERAGE टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ता जा रहा है, ठीक है। अब आप अपने इंडिया में ही देख लो, अभी आपको सितंबर में भी, सितंबर का लास्ट चल रहा है, लगभग अक्टूबर आने वाला है, अभी भी आपको एसी की आवश्यकता होती है, ठीक है, जबकि कुछ सालों पहले तक ऐसा नहीं होता था। तो ये क्या है, गर्मी की वजह क्या है, ग्लोबल वार्मिंग है, ठीक है। अब कुछ गैसेस हैं हमारे ATMOSPHERE में, लाइक जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड, जैसे नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, ठीक है, लाइक जैसे chlorofluorocarbon, C F C, water vapour, जलवाष्प, वाटर वेपर, जलवाष्प, मीथेन, मीथेन, एक, ओके, एंड हाइड्रोफ्लोरोकार्बन, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन HFC, ये वो गैस है जो सन से आने वाले हीट को ज़्यादा ट्रैप करती है, इनके ट्रैप करने की क्षमता ज़्यादा होती है। और इन्हीं गैस के कॉन्सेंट्रेशन बढ़ने की वजह से जो अर्थ का AVERAGE टेम्परेचर है वो इंक्रीज करता जा रहा है। जो AVERAGE टेम्परेचर है, तापमान है अर्थ का, वो इंक्रीज करता जा रहा है। तो इसी चीज़ को आप ग्लोबल वार्मिंग कहते हो, वैश्विक ताप कहते हो, जो कि आज पूरी दुनिया के लिए एक सबसे बड़ी सिरदर्दी है, ठीक है। अब ग्लोबल वार्मिंग से होता क्या है कि जो <clears throat> ओशियन सी का जो लेवल है, पानी, देखो ग्लोबल वार्मिंग हो तो ग्लेशियर पिघलेंगी पोल्स पे, और जब पोल्स पे ग्लेशियर पिघलेंगी तो वो पानी सारा का सारा कहाँ आएगा, ओशियन के अंदर आएगा, सी के अंदर आएगा, सी लेवल बढ़ेगा, पानी बढ़ेगा, और पानी बढ़ेगा तो लैंड डूबने लगेंगे। बहुत सारे आइलैंड जो है सो इस दुनिया भर में जो कि इसका शिकार भी हो चुके हैं ग्लोबल वार्मिंग का, जिनके ऊपर असर भी देखा जा रहा है, ठीक है ना। तो ये एक नेगेटिव इम्पैक्ट है इसका। वहीं कुछ गैस ऐसे भी हमारे ATMOSPHERE में जो एसिड रेन के लिए भी वजह होती है, ठीक है, जिनसे एसिड रेन का भी फॉर्मेशन होता है। अब जैसे आप एसिड रेन की बात करोगे, अम्लीय वर्षा, सो फर्स्ट पॉइंट की एसिड रेन या अम्लीय वर्षा होता क्या है, तो अगर कोई भी रेन जिसका आ, कोई भी वर्षा जिसका पीएच 5.6 से कम हो, अगर पीएच आप देखते हो कि 5.6 से कम है, तो उसको फिर एसिड रेन की कैटेगरी में रखा जाता है, अम्लीय वर्षा। अब ये कौन कौन से गैस है जो एसिड रेन का फॉर्मेशन करते हैं? एक तो कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, एक सल्फर डाइऑक्साइड हो गया, carbon dioxide and carbon monoxide, ठीक है ना। ये गैस वही फॉसिल फ्यूल जब आप बर्न करते हैं, जब जीवाश्म ईंधन को आप जलाते हैं, तो उन्हीं से इनका निर्माण होता है। ये गैस ऊपर जाते हैं, वाटर से रिएक्ट करते हैं, एसिड बनाते हैं, और ये एसिड जब अर्थ पे वाटर के साथ आए, वर्षा के साथ, तो इसको आप एसिड रेन कहते हो। पीएच से डिसाइड होता है कि ये रेन एसिड रेन है कि नहीं। पीएच एसिड रेन का 5.6 से कम होता है, 5.6 से कम होता है, ठीक है। तो एसिड रेन के हार्मफुल इफेक्ट आप जानते हो, अगर हमारी स्किन पे गिरे तो स्किन इरिटेशन, सॉइल की फर्टिलिटी को डिक्रीज करता है, मिट्टी की उर्वरकता को घट उर्वरकता को <clears throat> घटाता है, और कुछ हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स लाइक जैसे ताजमहल, ऐतिहासिक इमारतों पर भी इसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट देखा गया है कि उसका जो कलर है वो मध्यम पड़ता जा रहा है अम्लीय वर्षा के कारण, ठीक है। तो ये आपने थोड़ा सा ATMOSPHERE के बेसिक चीज़ों को जाना। अब एक मेन पार्ट पे आते हैं इसके, और वो है स्ट्रक्चर। अब जानते हैं स्ट्रक्चर ऑफ ATMOSPHERE, वायुमंडल की संरचना। स्ट्रक्चर ऑफ ATMOSPHERE, वायुमंडल की संरचना। देखो जब आप नीचे से ऊपर की ओर जाएंगे तो क्या स्ट्रक्चर तैयार होता है ATMOSPHERE का। जो सबसे नीचे वाला लेयर है उसको हम ट्रोपोस्फेयर कहते हैं, और आप इसे हिंदी में क्षोभ मंडल के नाम से जानते हो, क्षोभ मंडल। ये सबसे लोअर लेवल मतलब कि स्ट्रक्चर होता है ATMOSPHERE का। फिर आप इसके ऊपर जाओगे तो ट्रोपोस्फेयर के बाद आपका पड़ता है स्ट्रेटोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर समताप मंडल, समताप मंडल कहते हैं इसको, समताप मंडल। फिर आप समताप मंडल के ऊपर जाएंगे तो ये आपका पड़ गया मेसोस्फीयर। कहीं भी अगर आप मेसो वर्ड देखते हैं तो इसका मतलब मध्य होता है, तो हिंदी में इसको मध्य मंडल कहते हैं, बीच का पार्ट मेसो है ना। तो ये पांच लेयर टोटल जिसमें से ये बीच में पड़ रहा है मेसोस्फीयर, तभी इसको मेसोस्फीयर कहा गया है। और मेसोस्फीयर के बाद फिर आपका जो अगला पड़ता है वो है थर्मोस्फीयर। थर्मोस्फीयर जिसको आप हिंदी में कहते हैं तापमंडल, थर्मोस्फीयर तापमंडल। और जो सबसे लास्ट का लेयर है उसको हम एक्सोस्फीयर कहते हैं। देखो एक्सो का मतलब ही क्या होता है, बाहर, बाह्य, है ना। तो ये सबसे आउटर लेयर होता है, इसके बाद स्पेस की शुरुआत हो जाती है, तो ये बाह्य मंडल कहलाता है। तो ये आपके पांच लेयर हो गए। देखो अगर हम टोटल ATMOSPHERE के लेयर की बात करें तो यूं तो ये सेवन में भी डिवाइड होता है, सेवन में भी डिवाइड होता है, मेनली ये पांच है। अब ये सेवन मतलब दो और कौन से होते हैं, कई बार हम ओजोनोस्फीयर को, स्ट्रेटोस्फीयर का ही पार्ट होता है वैसे तो ओजोनोस्फीयर, लेकिन अगर आप उसे अलग इंक्लूड करोगे, और एक आयनोस्फीयर जो कि थर्मोस्फीयर का ही पार्ट होता है, लेकिन अगर आप ओजोनोस्फीयर को और आयनोस्फीयर को अलग से इंक्लूड करोगे तो ये टोटल लेयर सेवन आ जाते हैं। बट यहाँ पे हम इसको इसी तरह से पढ़ेंगे कि ओजोनोस्फीयर को स्ट्रेटोस्फीयर के पार्ट का ही मान के पढ़ेंगे, इसी में पढ़ेंगे, और जो आयनोस्फीयर है वो थर्मोस्फीयर के अंदर ही पढ़ लेंगे, ठीक है ना। अब <clears throat> मेन क्वेश्चन यहाँ से जो एग्जाम में बनते देखा है वो क्या कि इन स्ट्रक्चर का आपकी आपकी लाइफ में रोल क्या है, भूमिका क्या है, ठीक है ना, ये क्या भूमिका निभाते हैं आपके जीवन में, ये यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है इन लेयर्स में। तो बात करते हैं सबसे पहले ट्रोपोस्फेयर की। ट्रोपोस्फेयर के बारे में जानते हैं, हिंदी में आप इन्हें कहते हो क्षोभ मंडल। देखो जो ट्रोपोस्फेयर का AVERAGE हाइट है, अगर हम इसके AVERAGE हाइट की बात करें कि ऊंचाई इसकी कितनी है, तो 13 किलोमीटर तक ये औसतन ऊंचाई है इसकी 13 किलोमीटर। अब जैसे हमारी पृथ्वी का निर्माण हुआ तो पृथ्वी पे कहीं पे माउंटेन बना, कहीं पे प्लेन बना, कहीं पे प्लेट्यू बना, ठीक है, ऐसी है पृथ्वी उबड़ खाबड़, ऐसा तो नहीं बिल्कुल प्लेन है। अब अगर ट्रोपोस्फेयर यहाँ तक एग्जिस्ट करता है तो ऑब्वियस सी बात है कि इस रीजन से स्ट्रेटोस्फेयर का हाइट कम होगा और इस रीजन से काफ़ी ज़्यादा होगा। तो ये हमने इसलिए औसतन लिखा है, AVERAGE लिखा है 13 kilometre, this is the average height of troposphere. इसके बाद जितने भी आपके लिविंग्स होते हैं, अगर आप लिविंग्स या सजीव की बात करोगे तो सजीव सभी के सभी इसी लेयर में रहते हैं, इससे ऊपर एग्जिस्ट नहीं करते, ठीक है ना। क्वेश्चन है कि लिविंग्स किसमें सर्वाइव करते हैं, चाहे हम हो, चाहे बर्ड्स हो, चाहे कोई भी हो। अब क्वेश्चन पूछा है कि पक्षी किस लेयर में उड़ते हैं, ये भी एक क्वेश्चन होता है। तो पक्षियों का उड़ना भी इसी लेयर में होता है, ठीक है ना, इसी मंडल में वो भी उड़ते हैं। ओके, इसके बाद जितना भी वेदर फिनोमिना होता है, जितना भी आपकी मौसम संबंधी घटनाएँ होती हैं वो सारी की सारी ट्रोपोस्फेयर में होती है। अब यहाँ से क्वेश्चन कैसे बनता है, वेदर बोले तो जैसे कि लाइक क्लाउड इसी में पाया जाता है, स्टॉर्म इसी में होता है, जो भी है cloud, storm, wind, whatever, weather से रिलेटेड कुछ भी होगा तो सारा का सारा किसमें होगा, ट्रोपोस्फेयर में होगा, ठीक है। इसके बाद ट्रोपोस्फेयर में आप जैसे जैसे हाइट पे जाओगे तो हाइट इंक्रीज होने से टेम्परेचर डिक्रीज होता है, ठीक है ना, तापमान घटता है। जैसे आप हिल्स पे जाते हो तो हिल्स पे आपको थोड़ा टेम्परेचर कम मिलता है क्योंकि आप ट्रोपोस्फेयर में हाइट पे जा रहे हो, तो ट्रोपोस्फेयर में हाइट के साथ जो टेम्परेचर है वो क्या होता चला जाता है, कम होता चला जाता है, डाउन होता चला जाता है, ठीक है। तो ये सारे के सारे यहाँ पे मेन पॉइंट्स है। AVERAGE हाइट 13 किलोमीटर, लिविंग सारे इसी में रहते हैं, ठीक है, वेदर सारा इसी में पाया जाता है, क्लाउड, स्टॉर्म जो भी है, और हाइट के साथ टेम्परेचर इसमें क्या होता है, डिक्रीज होता चला जाता है, ठीक है ना। चलो ट्रोपोस्फेयर के बाद अब आते हैं अगले लेयर पर। सो नेक्स्ट लेयर है स्ट्रेटोस्फेयर, हम इसे हिंदी में समताप मंडल कहते हैं। तो अगर इसके हाइट की बात की जाए, ऊंचाई की बात की जाए, तो स्ट्रेटोस्फेयर जो है ये आपका 50 किलोमीटर की हाइट तक उपस्थित है, 50 किलोमीटर ये इसकी हाइट है। जितनी भी हाइट अपन ले रहे हैं ये सारा from the surface of earth है, ठीक है। सारा का सारा जो ऊंचाई है वो यहाँ आप किसी भी बुक में इनको देखोगे ना, आपको ये ऐसे ही मिलेंगे, मतलब इनको अर्थ के सरफेस से ही इंक्लूड किया जाता है, ठीक है। <clears throat> तो हाइट हो जाएगा 50 किलोमीटर। इसके बाद स्ट्रेटोस्फेयर में आप जैसे जैसे हाइट पे जाओगे, यहाँ पे हाइट बढ़ेगी, तो अब यहाँ पे क्या होता है कि टेम्परेचर डिक्रीज नहीं होता, इंक्रीज होता है, टेम्परेचर बढ़ता चला जाता है, ऊंचाई के साथ तापमान बढ़ता है, ठीक है ना। स्ट्रेटोस्फेयर में वेदर जैसी कोई चीजें नहीं होती। अगर आप यहाँ पे मौसम की बात करोगे तो मौसम जैसा कुछ भी नहीं होता, no storm, no cloud, nothing, कुछ भी नहीं होता इसमें। तो इसीलिए स्ट्रेटोस्फेयर को आइडियल लेयर माना जाता है एयरक्राफ्ट के लिए। वायुयान हेतु इसे सबसे अच्छा मंडल माना जाता है। जो वायुयान की यात्राएँ होती है वो इसी लेयर में तय की जाती है, सबसे अच्छा माना जाता है इस लेयर में तय करना, क्योंकि मौसम से यहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई डर नहीं होता, ठीक है ना, इस वजह से तो ये आइडियल लेयर हो जाता है। इसके बाद स्ट्रेटोस्फेयर के अपर पार्ट में, अगर हम स्ट्रेटोस्फेयर के अपर पार्ट की बात करें ऊपरी भाग की बात करें तो इसके अपर पार्ट में ओजोन लेयर भी उपस्थित है। ओजोन लेयर O3 कैसे बनता है? जब ऑक्सीजन का ऑक्सीजन से रिएक्शन होता है अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस के प्रेजेंस में, यूवी के प्रेजेंस में, तो ये आपका बन जाता है O3 ozone. ठीक है, तो ओजोन लेयर अर्थ से कितने किलोमीटर की हाइट पर है? 50 किलोमीटर की हाइट पर है, 50 किलोमीटर की ऊंचाई पर है ये। ठीक है, और ये ओजोन क्या करता है? Prevents harmful ultraviolet radiations, harmful ultraviolet radiations from sun. देखो यूँ तो सन से जो हीट आ रहा है अर्थ के ऊपर वो तो आया ही अल्ट्रावायलेट रेडिएशन के फॉर्म में है, बट हार्मफुल को छांटने का ये काम करता है। अब देखो जैसे सन है ना, सन का आउटर पार्ट क्या कहलाता है? कोरोना। तो खासकर कोरोना से जो हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस है ये काफ़ी ज़्यादा रिलीज होते हैं, तो इनको छानने का ये काम करता है ओजोन लेयर जो है सो। बट ओजोन लेयर की जहाँ तक बात की जाए तो अभी आप पीछे पढ़ के भी आए हो, एक गैस होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है, ये गैस ओजोन लेयर को क्षति पहुंचाती है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस। ये गैस कहाँ कहाँ से निकलता है? आप रेफ्रिजरेटर यूज़ करते हो उसमें से भी इस गैस का निर्माण होता है, एसी यूज़ करते हो आप, डिओड्रेंट यूज़ करते हो, डिओड्रेंट, तो इन सभी से ये गैस रिलीज होती है। और ये गैस मेजर गैस है which is responsible for depletion of ozone layer, जो कि ओजोन परत को ह्रास पहुंचाती है। अब ये ह्रास कैसे पहुंचाती है? इसके अंदर क्लोरीन है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, इसके अंदर क्लोरीन है, ये क्लोरीन इस रिएक्शन को उल्टा कर देती है, जिसमें फ्री रेडिकल क्रिएट होता है क्लोरीन, तो क्लोरीन अभिक्रिया को उल्टा कर देती है, रिएक्शन को उल्टा कर देती है और फिर ओजोन को नुकसान पहुँचने लगता है। ठीक है, तो ये 1985 की बात है, 1985, ठीक है, 1985 में पहली बार ओजोन, ओजोन लेयर में एक होल पाया गया। ये फर्स्ट टाइम था, मतलब था तो पहले से, लेकिन हमने जब डिटेक्ट किया इसको, जब मानव के द्वारा डिटेक्ट किया गया तो 1985 में इसमें एक होल पाया गया अंटार्कटिका के ऊपर, ठीक है, ओवर अंटार्कटिका। तो ये तो एक चिंता का विषय था, है ना। तो इसी वजह से 16 सितंबर, 16 सितंबर 1987 को ये मॉन्ट्रियल नाम का एक जगह है जो कि कनाडा के अंदर पड़ता है, मॉन्ट्रियल कनाडा में, कनाडा में। तो यहाँ पे एक मीटिंग बुलाई गई कि किस तरह से अब इसको सेव किया जाए, बचाया जाए ओजोन लेयर को। तो इसीलिए याद रखिएगा कि जो पूछते एग्जाम में कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है ये किससे रिलेटेड है, तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल Preservation of ozone layer, ozone परत के बचाव से संबंधित है, ठीक है, कि ये ओजोन परत का प्रिजर्वेशन करता है, इसका बचाव करता है। ओके, <clears throat> ध्यान रखना। और जो ये मीटिंग हुई 16 सितंबर को हुई, तो इसीलिए 16 सितंबर को हर साल ओजोन प्रिजर्वेशन डे मनाते हैं। ओजोन प्रिजर्वेशन डे ये 16 सितंबर को मनाया जाता है हर साल, ठीक है, ओजोन बचाओ दिवस इसी आ, की याद में है ना। और ओजोन का जो थिकनेस होता है, जो इसकी मोटाई होती है, वो किससे मेज़र किया जाता है? तो एक इसका यूनिट होता है मेज़र करने का डॉब्सन यूनिट। ओजोन के थिकनेस को हम डॉब्सन इकाई में मापते हैं, ये यूनिट होता है इसको मेज़र करने का, मापने का, ठीक है। तो ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आप यहाँ पे ध्यान रखेंगे, आपके एग्जाम में अक्सर आते रहते हैं, इंपॉर्टेंट रहता है सारा, ठीक है। तो अब स्ट्रेटोस्फेयर के बाद अगले लेयर पे आ जाते हैं। Next layer is mesosphere. Mesosphere, इसको आप हिंदी में मध्यमंडल कहते हो। तो मेसोस्फीयर के अगर हाइट की बात की जाए तो मेसोस्फीयर टोटल 80 किलोमीटर की हाइट तक उपस्थित है, 80 किलोमीटर अर्थ के सरफेस से। यानी कि अगर आप मेसोस्फीयर के एग्जैक्ट की बात करोगे तो ये 50 से 80 के बीच में है। जो इसका मेन जो थिकनेस है वो 30 किलोमीटर का है, 50 से 80 के बीच में। मेसोस्फीयर जो है मध्यमंडल, ये कहते हैं कोल्डेस्ट लेयर है, it is a coldest layer, सबसे ठंडा मंडल है ये मेसोस्फीयर। और इसी मेसोस्फीयर के अंदर बात की जाए मेसोस्फीयर की, तो यहीं पे सारे मेटियोराइट्स, जिसको आप उल्का पिंड कहते हैं, वो जल के ख़त्म होते हैं। तो इस तरह ये हमें उल्का पिंडों से बचाता है, मेटियोराइट्स से बचाने का काम करता है हमें मध्यमंडल या मेसोस्फीयर। ये यहाँ पे एक मेन पॉइंट है, यहाँ से क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है ना, कि मेटियोराइट से हमें बचाने का काम करते हैं ये मेसोस्फीयर जो है। सो मेटियोराइट्स क्या होते हैं? स्पेस वगैरह से कुछ रॉक्स वगैरह जो हमारे अर्थ के ATMOSPHERE में जब एंटर करते हैं तो ये फ्रिक्शन की वजह से जलने लग जाते हैं, ठीक है। कई बार ये बहुत बड़े हो सकते हैं, धरती पे आके भी गिरे, लेकिन यहाँ पे जल के ख़त्म हो जाते हैं ये। ओके, तो मेसोस्फीयर से ये मेन पॉइंट है आपका। अब आप मेसोस्फीयर के बाद अगला जो लेयर देखोगे वो है थर्मोस्फेयर, तापमंडल। नेक्स्ट लेयर is thermosphere, तापमंडल। ये जो थर्मोस्फेयर है ये आपका, इसके हाइट की बात करें तो 700 किलोमीटर तक है पृथ्वी के सतह पे, और मेजर तो 80 से 700 के बीच में। इसी थर्मोस्फेयर का एक पार्ट है आयनोस्फेयर।
थर्मोस्फेयर का एक पार्ट है आयनोस्फेयर, जिसको हम हिंदी में आयन मंडल के नाम से भी जानते हैं, आयनोस्फेयर। तो इसमें आयंस पाए जाते हैं। आयंस क्या होते हैं? चार्ज पार्टिकल, जिनके ऊपर चार्ज होता है, ठीक है, पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज होता है, उनको हम आयनोस्फेयर कहते हैं। तो ये आयंस क्या करते हैं? अर्थ से रेडियो वेव्स को रिफ्लेक्ट करते हैं। Radio waves, these ions reflect radio waves. ये आयन रेडियो तरंगों को परावर्तित करती हैं, ठीक है, रिफ्लेक्ट करती हैं। इसी वजह से इसका नाम जो है सो आयनो, मतलब आयंस पाए जाने की वजह से आयनोस्फेयर है, ठीक है, और ये रेडियो वेव्स को रिफ्लेक्ट करती है। तो इसीलिए कम्युनिकेशन में ये लेयर हमारा हेल्प करता है। ये जो लेयर है इसका मेन रोल किस में हो जाता है फिर? कम्युनिकेशन, संचार में सहायक होता है ये हमारे लिए, कम्युनिकेशन में हमारी हेल्प करता है। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ से आयनोस्फेयर से। आयनोस्फेयर मेनली 400 किलोमीटर तक, अगर हम मेनली आयनोस्फेयर की बात करें, इसका पार्ट थर्मोस्फेयर का एक पार्ट है ये, ठीक है ना, तो ये चीज़ है। चलो थर्मोस्फेयर के बाद नेक्स्ट आता है आपका एक्सोस्फेयर। नेक्स्ट पॉइंट है बाह्य मंडल। तो ये एक्सोस्फेयर क्या होता है? ये सबसे आउटर लेयर होता है, है ना। ये आपका टेन थाउजेंड किलोमीटर तक होता है और इसमें सबसे ज़्यादा जो गैस पाया जाता है वह है हाइड्रोजन एंड हीलियम, इसकी मात्रा सबसे ज़्यादा है। देखो एक्चुअली क्या है ना कि ये दोनों सबसे हल्की गैस होती है, हाइड्रोजन और हीलियम सबसे लाइट गैस होती है, तो ऑब्वियस सी बात है जो हल्की गैस है वो ऊपर पाई जाएगी, हल्की गैस ऊपर के लेयर में उपस्थित होगी, ऊपर के लेयर में पाई जाएगी, तो इसलिए ऊपर आ जाती है भारी गैस के ऊपर। तो यहाँ पे ये सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं हाइड्रोजन और हीलियम, और यही लेयर फिर स्पेस में जाके जुड़ जाता है, यहाँ से ये जब ख़त्म होता है स्पेस की शुरुआत हो जाती है इसके बाद, ठीक है ना। तो ये थे दोस्तों आपके सभी के सभी ATMOSPHERE के इम्पोर्टेंट लेयर्स वगैरह, ठीक है ना। और इसमें आपने सारे लेयर्स को पढ़ा, ATMOSPHERE के मेजर गैसेस वगैरह भी आपने जाने कि कौन-कौन से होते हैं, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक था, तो इसको आप लोग जरूर कवर करें, अच्छे से पढ़ें, ठीक है। मिलते हैं अगले लेक्चर के साथ, ख्याल रखें अपना, धन्यवाद।